हलो फ्रेंड एक बाद फिर आपका स्वागत है कंचन लाइफ लैंड चनल पर आज मैं नोपाइल आयरवेदिक कैपसूल की जनकारी लेकर आई हूँ यह नोपाइल कैपसूल का उपयोग आंतरिक और बाहरी पाइल्स के प्रभंधन के लिए किया जाता है इसमें आयरवेदिक तैयारी सोनना, गेरू, गुलेल, सत्वा और अर्श, कुतार, रस शामिल है दवा मलाशे के रक्तसराव दर्द खुजली से रहत प्रदान करती है और बावासिर से जुड़ी पुरानी कब्ज को ठी करती है नोपाइल की स्थानी एनलाज जैसी समपत्ती दर्द से रहत देती है और दर्द से मुक्त मल उस सरजन को सुनेशित करती है नोपाइल एक रोगाणू रोधी के रूप में भी कार्य करता है और शरीर में जितियक माइक्रोबियल संक्रमन को रोकता है और नोपाइल कैपसूल का उपयोग आंत्रिक और बहरी पाइल्स गुदा विदर में चिकत्सिय प्रबंधन और सर्जरी के बाद पायरिया की पुर्णरावित्ती की रोक्ताम के लिए किया जाता है उपयोग के लिए दिशा निर्देश अनुशंसित खुराक तीस से साथ दिनों के लिए दिन में तीन बार कैपसूल है कम से कम शह सबता तक प्रति दिन एक कैपसूल का पालन करें यह बावाशिर की पुर्णरावित्ती को रोकने में मदद करता है पुराने मामलों में फिशर और सर्जरी के बाद 6-12 महिनों के लिए दिन में तीन बार एक कैपसूल का दिर्ग कालिक उपचार करने की सलहा दी जाती है नुपाइल कैपसूल अच्छी तरह से सहन किया जाता है और किसी भी प्रतिकूल दुषप्रभाओं से मुक्त होता है नुपाइल कैपसूल तेजी से पीड़ा और सूजन से रहात देता है सांथी खुजली और रक्त बहना रोकता है साथ ही नसों का अवरोध कम करता है और बवासीर पिंड को संकोचित करता है और बवासीर वापस होने से रोकता भी है यह लक्षनों से रहात दे कर विकार ठीक करता है शुरुआत में ही उपचार करने पर बवासीर के अधिकांच मामलों को बिना ओपरेशन से ठीक किया जा सक पर इसे ठीक होने में बड़सों लग जाते हैं इसलिए शिक्र उपचार की सलहाद दी जाती है आमतोर पर पाचन अगनी की कमी से ववासिर होता है इसलिए इसके उपचार या रोक थाम के लिए उचित आहार विहार अवश्यक है इसके लिए हलका भोजन ले और विकार ठीक करें बहुत सारा पानी पिए साथी हरी पतेदार सबजियां और फल खाएं जिनसे रेशेदार आहर मिले चना जोगे हूँ पुराना चावल पपैया और अमल की का सेवन करें साथी दिन में कम से कम दो बार शांश लेनी चाहिए और नियमित मलत्याग की आदट डालें और वजन घटाएं और तेलिए तला हुआ और मसालेदार खाना न खाएं साथी मासाहरी भोजन न करें और मूत्रव मलत्याग जैसे सभाविक काम को न रोकें खानपान नियमित न रखें साथी धुमरपान न करें आलू वजन जैसी सबजियां भी न खाएं और पश्मों के पीट पर और कठोर सीट पर लंबे समय तक न बैठें पाइल्स को आम बोलचाल की भाषा में बवासिर के नाम से जाना जाता है यह एक दर्द नाक समस्या है इस बिमारी से जुड़े सबसे बुरी बात यह है कि लोग इसके बारे में बताने या बात करने में कतराते हैं इस करण कई बार इस्तिती इतनी बिगड़ जाती है कि आपरेशन कराना पड़ता है हाला कि पाइल्स एक बार ठीक होने के बाद दोबारा भी हो जाती है लेकिन अगर आप कुछ सावधानिया अपनाए तो इससे होने वाले दर्द को काफी हद तक कम किया जा सकता है पाइल्स के मरीश को खाने पीने में पूरा सयम बरतना चाहिए वरना तकलिफ बढ़ने की अशंका बनी रहेगी और पाइल्स की समस्या है तो राजमा और दूसरी दालें जैसे मसूर आधी खाने से परहेच करें इनके सेवन से यह समस्या बढ़ सकती है पाइल्स के मरीश को घी और तेल से ज़्यादा इस्तमाल से बचना चाहिए घीव तेल का अधिक इस्तमाल पाइल्स को और दर्दनाग बना सकता है पाइल्स के मरीश को बहुत अधिक फास्ट फूड नहीं खाना चाहिए बेहतर रहेगा कि पाइल्स के मरीज खाने पीने में फलों और सब्जीयों को वरियता दे या स्वास्त के लिए भी अच्छा रहेगा और इससे समस्या बढ़ेगी भी नहीं तो फ्रेंड इस तरह से इस दवा का प्रयों करने से पहले अपने चिकित्सक को अपनी वर्तमान दवाओं और निर्देशित उत्पादों जैसे विटामिन, हर्बल सप्लिमेंट, अलर्जी या पहले से मौझूद बिमारियों और वर्तमान स्वास्त इस्तियों के बारे में ज यदि आप यह सती में कोई सुधार नहीं होता है या हालत ज़्यादा खराब हो जाती है तो अपने चिकित्सक को तुरंद बताएं और यदि आप एक ही समय पर अन्य दवाओं या अर्ण देशित उत्पादों का सेवन करते हैं तो नोपाइल कैपसूल का प्रभाव परिवर्तेद हो सकता है या दुश्परभाव के प्रती जोखिम को और बढ़ा सकता है या इसकी वज़ा से शायद आपकी दवा अच्छी लेकर ही आपको यह दवा कैसे खानी चाहिए इस पर अपने चिकित्सक के सुझाओ का ही पालन करें साथी प्रतिखात प्रभाव की वज़ह से कुछ दवाओं को धीरे-धीरे कम करने की जरत होती है या उन्हें तुरंद बंद नहीं किया जा सकता अपने शरीर स्वास्थ औ और आपके द्वारा परयोग की जाने वाली अन्या दवाओं की अनुसार सुझाओ पाने के लिए क्रिप्या अपने चिकित्सक से परामर्श करें तो फ्रेंड इस तरह से नोपाइल आयरवेदिक कैप्सूल की जानकारी यहीं पूरी होती है और अशकरती हों कि इसकी जानक कारियां लेना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक मिल जाएगी धन्यवाद